नमस्कार, आज के वीडियो में हम ऑफबाऊ principle, ऑफबाऊ सिद्धांत के बारे में जानेंगे। किसी भी परमाणु के लिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते समय बहुत ही उपयोगी होता है और इसके अनुसार ही सभी परमाणु के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखे जाते हैं। तो ये नियम नहीं है, बल्कि एक नियमों सिद्धांतों का एक ग्रुप है जिसके अनुसार सभी परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखे जाते हैं। तो नाभिक से बाहर इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार होता है वो हम ऑफबाऊ principle के माध्यम से लिखते हैं। How to distribute electron in extra nuclear space, यानी नाभिक के बाहर इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार से करेंगे, यह हम ऑफबाऊ सिद्धांत के माध्यम से लिखते हैं। इसमें पावली का अपवर्जन सिद्धांत आता है, Pauli's exclusion principle, Hund's maximum multiplicity rule यानी हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम इसमें आता है, n+l rule भी इसमें आता है और stability of half filled and full filled orbitals, ये चार सिद्धांत इसके अंदर आते हैं जो किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉनों का विन्यास लिखते समय बहुत ही उपयोगी सिद्ध होते हैं। तो यह वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते समय इन नियमों का हमें ध्यान रखना आवश्यक होता है। इन नियमों के माध्यम से यानी ऑफबाऊ सिद्धांत के माध्यम से हम किसी भी परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आसानी से लिख सकते हैं। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हम आगे बढ़ते हैं। ऑफबाऊ सिद्धांत, सबसेल में इलेक्ट्रॉनों का क्रमिक प्रवेश को ऑफबाऊ सिद्धांत कहते हैं। यानी सबसेल के अंदर इलेक्ट्रॉन जिस क्रम में बढ़ते हैं उसे ऑफबाऊ सिद्धांत कहते हैं। इसकी उत्पत्ति एक जर्मन मुहावरा aufbau principle से हुई है, जिसका अर्थ होता है एक एक करके जोड़ना या निर्माण करना। यानी इसमें हम इलेक्ट्रॉनों को एक एक करके भरते हैं और इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का हम निर्माण कर देते हैं। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसी सिद्धांत के आधार पर लिखा जाता है, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं। इस सिद्धांत के अनुसार परमाणु के कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों को उनकी ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में भरा जाता है। जिन कक्षकों की ऊर्जा कम होती है उनमें इलेक्ट्रॉन पहले भरे जाते हैं और जिन कक्षकों की ऊर्जा अधिक होती है उनकी, उनको हम बाद में भरते हैं। तो पहला है इसमें पावली का अपवर्जन सिद्धांत, Pauli's exclusion principle.
किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन्स के लिए चारों क्वांटम संख्याओं का मान एक समान नहीं हो सकता। ये नियम कहता है हमें कि किन्हीं भी दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्याओं का मान एक समान नहीं होगा। यदि तीन एक समान हो भी जाए तो चौथी क्वांटम संख्या जो चक्रण क्वांटम संख्या है तो वो अलग-अलग हो जाएगी, यानी उनका चक्रण हमेशा विपरीत दिशा में होगा। अर्थात किसी परमाणु के दो इलेक्ट्रॉन एक समान नहीं हो सकते। किसी भी परमाणु के दो इलेक्ट्रॉन एक समान नहीं हो सकते। यदि सब कुछ समान होगा तो भी चक्रण क्वांटम संख्या यानी उनके एस के मान अलग-अलग हो जाएंगे और वो विपरीत दिशा में हो जाएगा। इसे सबसे पहले पावली ने 1925 में बताया था, इसलिए इसे पावली का अपवर्जन सिद्धांत कहते हैं। तो सिद्धांत कुछ इस प्रकार है। एक कक्षक के दोनों इलेक्ट्रॉन्स का चक्रण स्पिन सदैव विपरीत होता है, समानांतर नहीं होता है। हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और वो एक दूसरे से अधिकतम दूरी पर रहने की कोशिश करते हैं, इसके लिए एक ही कक्षक में उनके चक्रण विपरीत हो जाते हैं। यदि समानांतर होंगे तो उनमें अधिक प्रतिकर्षण बल लगेगा और वो विन्यास स्थायी नहीं होगा, तो उनका चक्रण हमेशा विपरीत दिशा में होता है। अब देखते हैं, जैसे यहाँ पे तीन कक्षक है, अब इनमें इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं, ये एक इलेक्ट्रॉन, ये दूसरा इलेक्ट्रॉन, यानी ये चक्रण कैसा हो गया, समानांतर हो गया, दोनों एक ही दिशा में स्पिन कर रहे हैं। इसमें बढ़ते हैं, इन दोनों का चक्रण भी एक ही दिशा में हो गया, तो ये दोनों विन्यास अस्थायी है और यहाँ पे दोनों इलेक्ट्रॉन में प्रतिकर्षण बल लगता है, इसलिए ये विन्यास अस्थायी हो जाता है। तो ये गलत तरीका है इनका इसे भरने का। तो एक इलेक्ट्रॉन क्लॉकवाइज और दूसरा एंटी क्लॉकवाइज इसमें स्पिन करते रहते हैं, यानी दोनों का चक्रण विपरीत दिशा में हो जाएगा। तो इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन भरते हैं और ये इनका सही तरीका है। तो कभी भी हम एक ही कक्षक में समांतर चक्रण वाले इलेक्ट्रॉन नहीं भरेंगे, बल्कि उनका चक्रण हमेशा विपरीत होगा। यह कहता है पावली का अपवर्जन सिद्धांत। तो इस सिद्धांत के कुछ अनुप्रयोग भी है कि तत्वों को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने में सहायता मिलती है इससे, और इसकी सहायता से यह मालूम चलता है कि एक ही कक्षा में अधिकतम दो ही इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं और जिनका चक्रण विपरीत होता है। एक कक्षक में इलेक्ट्रॉन आपस में प्रतिकर्षण के कारण अधिकतम दूरी पर रहने की कोशिश करते हैं, इसलिए उनका चक्रण विपरीत दिशा में होता है। तो आपके जरूर समझ में आएगा पावली का अपवर्जन सिद्धांत। अब हम दूसरे सिद्धांत की बात करते हैं।
हुंड का अधिकतम बहुकता का नियम, Hund's rule of maximum multiplicity. समान ऊर्जा वाले कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों को भरने के लिए हुंड का नियम अत्यधिक महत्व है। समान ऊर्जा वाले कक्षक, एक ही सबसेल के सारे कक्षकों की ऊर्जा बिल्कुल एक दूसरे के समान होती है, तो समान ऊर्जा वाले कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरने के लिए हुंड के नियम का अत्यधिक महत्व होता है। जिसे डी उपकोष में पांच कक्षक होते हैं तो पांचों की ऊर्जा एक समान होती है, तो उनमें इलेक्ट्रॉन भरने के लिए हुंड का नियम का बहुत अधिक महत्व है। तो नियम यह कहता है कि उपकोषों में इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन तब तक नहीं होता जब तक कि समान ऊर्जा वाले कक्षक रिक्त हो। यानी समान ऊर्जा वाले जितने भी कक्षक हैं उन सभी में पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा और उनके बाद ही उसमें इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन होता है। अब हुंड के नियम को एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लो ये ट्रेन का डिब्बा है और इसमें एक, एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच इसमें सीटें हैं। तो क्या होगा, ये डिब्बा बिल्कुल खाली है, जैसे ही एक आदमी आएगा इसमें यहाँ बैठ जाएगा। अब दूसरा आएगा वो कहाँ बैठेगा, वो इसके साथ बैठेगा नहीं बैठेगा, वो यहाँ पे बैठेगा। तीसरा आएगा वो भी इनके साथ नहीं बैठेगा, वो भी सोचेगा कि मेरे को तो अलग से सीट चाहिए, तो वो जाके इस पे बैठ जाएगा। फिर चौथा आएगा वो भी इनके साथ नहीं बैठेगा, वो भी देखेगा कि यार खाली सीट कौन सी है, तो वो यहाँ बैठ जाएगा। फिर पांचवा आएगा वो भी खाली सीट देखेगा, और ये वास्तव में ऐसा होता है, चाहे हम बस में जाएं या ट्रेन में जाएं तो वो भी यहाँ पे बैठ जाएगा। अब पांचों सीट पे एक एक आदमी बैठ गया। अब जो छठा आदमी आएगा वो कहाँ बैठेगा, वो इनमें से किसी के साथ भी बैठ सकता है क्योंकि अलग से सीट नहीं है, तो चलो वो यहाँ बैठ गया। अब सातवां आएगा वो यहाँ बैठेगा, आठवां आएगा वो यहाँ बैठेगा, नौवां आएगा यहाँ बैठेगा और दसवां आएगा वो यहाँ पे बैठेगा। तो इलेक्ट्रॉनों का वितरण भी समान ऊर्जा वाले कक्षकों में इसी प्रकार से होता है। पहले सभी समान ऊर्जा वाले कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन आता है, उसके बाद ही इनमें इलेक्ट्रॉनों का युग्मन प्रारंभ होता है। या हम यूँ कहें कि जब तक एक भी कक्षक खाली है समान ऊर्जा वाला तो उनमें इलेक्ट्रॉनों का युग्मन नहीं हो सकता। ये हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम है। अब नाइट्रोजन की बात करते हैं। इसमें परमाणु संख्या सात है, सात इलेक्ट्रॉन इसमें होते हैं। तो वन एस, टू एस और टू पी। तो पहले वन एस में इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं, इसकी ऊर्जा सबसे कम होती है, फिर टू एस में भरेंगे, इसकी ऊर्जा वन एस से ज़्यादा होती है। तो विपरीत चक्रण तो विपरीत चक्रण वाले इलेक्ट्रॉन हम इनमें भरते हैं। चार इलेक्ट्रॉन भरे जा चुके हैं, अब तीन इलेक्ट्रॉन और शेष बचे हैं, तो वो भरने हैं हमें टू पी कक्षक में। तो हमने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ भर दिया, दूसरा यहाँ भर दिया और तीसरा यहाँ भर दिया। क्या ये सही है? ये हुंड के नियम का पालन नहीं करता है, तो ये विन्यास गलत है। हुंड का नियम यह कहता है कि जब तक समान ऊर्जा वाले कक्षक रिक्त हो, यानी खाली पड़ा है, तो इलेक्ट्रॉनों का युग्मन यहाँ पे नहीं होना चाहिए, तो ये गलत है। तो हम सही लिखेंगे, दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे, तो इसमें आ जाएंगे। अब तीन बचे और तीन ही अपने पास में समान ऊर्जा वाले कक्षक है, तो एक इलेक्ट्रॉन इसमें आएगा, एक इसमें आ जाएगा और एक आ जाएगा इसमें। तो ये सही विन्यास है। अब हम ऑक्सीजन का और एग्जाम्पल लेते हैं। परमाणु संख्या आठ होती है, पहले कोष में दो और दूसरा कोष में जो बचेंगे छः इलेक्ट्रॉन आएंगे, उनमें से टू एस कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। अब चार इलेक्ट्रॉन भरे जा चुके हैं, चार और शेष है, तो क्या होगा, इसमें हम भर देंगे एक इलेक्ट्रॉन, एक इसमें भर देंगे और दो यहाँ भर देंगे। तो क्या ये सही विन्यास है? ये सही विन्यास नहीं है, क्योंकि एक कक्षक खाली पड़ा है और इलेक्ट्रॉनों का युग्मन हमने कर दिया, तो ये इसका गलत तरीका है। अब हम देखते हैं सही विन्यास किस प्रकार से हम भरेंगे। तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे, दो विपरीत चक्रण वाले इलेक्ट्रॉन इसमें आ जाएंगे। अब बचे चार इलेक्ट्रॉन, तो एक इसमें आएगा, फिर इसमें आएगा, फिर इसमें यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। अब समान ऊर्जा वाले सभी कक्षकों में एक एक इलेक्ट्रॉन भरा जा चुका है। अब इलेक्ट्रॉन्स का युग्मन हो सकता है, तो एक इलेक्ट्रॉन और बचा जो यहाँ पे लिख देंगे। तो ये इसका सही तरीका है। मुझे पूरा विश्वास है कि हुंड का नियम भी आपके ज़रूर समझ में आया होगा। अब नंबर तीन, तीसरा रूल है n+l rule. N का मतलब यहाँ पे होता है मुख्य क्वांटम संख्या और एल का मतलब होता है दिगंशी क्वांटम संख्या, यानी इन दोनों का योग करके हम देखते हैं कि किस कक्षक की ऊर्जा कम है। कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों को उनकी ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में भरा जाता है। ये हम जानते हैं कि पहले कम ऊर्जा वाले कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरते हैं, उसके बाद में उच्च ऊर्जा वाले कक्षकों में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। अब हमें कैसे मालूम चलेगा कि किस कक्षक की ऊर्जा कम है और किस की ऊर्जा अधिक है? तो तो यह हमें पता चलता है n+l rule से।
जिसके लिए एन प्लस एल का मान कम होता है उसकी ऊर्जा भी कम होती है, और जिन कक्षकों के लिए एन प्लस एन का मान ज़्यादा होता है उनकी ऊर्जा भी उच्च होती है। इलेक्ट्रॉन पहले कम एन प्लस एल वाले कक्षक में भरे जाते हैं, यानी उन, उनकी ऊर्जा कम होती है और उनमें इलेक्ट्रॉन पहले भरे जाते हैं। एन प्लस एल का मान एक समान होने पर इलेक्ट्रॉन पहले उस कक्षक में भरा जाता है जिनके लिए एन का मान कम हो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि एन प्लस एल के मान एक समान होंगे तो इलेक्ट्रॉन पहले उस कक्षक में भरा जाएगा जिसका एन का मान कम हो। तो ये n+l rule हमें कक्षकों की ऊर्जा को निर्धारित करने में सहायता करता है। जैसे वन एस कक्षक है, इसके लिए एन यानी मुख्य क्वांटम संख्या का मान एक है और एस के लिए एल का मान शून्य होता है, तो एक प्लस शून्य बराबर एक, यानी इसके लिए एन प्लस एल का मान एक होता है जो सबसे कम होता है। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन इसी में भरे जाएंगे। टू एस के लिए एन का मान टू हो जाएगा और एस के लिए एल का मान शून्य होता है, तो इसके लिए एन प्लस एल के मान हो जाएंगे दो। फिर हम बात करते हैं टू पी उपकोष के लिए हम बात करते हैं, तो इसके लिए एन का मान दो और एल का मान पी के लिए एक होता है, तो कुल मिला के तीन इसका मान हो गया। तो पहले इलेक्ट्रॉन इसमें जाएंगे, फिर इसमें जाएंगे, फिर इसमें जाएंगे। थ्री एस के लिए एन का मान तीन होता है और एल का मान शून्य होता है, तो इसके लिए एन प्लस एल का मान हो गया तीन। इन दोनों उपकोषों के लिए एन प्लस एल का मान एक समान होता है, पर इलेक्ट्रॉन पहले उस उपकोष में बढ़ते हैं जिनके लिए एन का मान कम हो। तो टू पी के लिए एन का मान कम है और इसके लिए एन का मान ज़्यादा है, तो पहले इलेक्ट्रॉन टू पी कक्षक में भरे जाते हैं। अब थ्री पी के लिए हम बात करते हैं, पी के लिए एल का मान वन होता है और इसके लिए एन मुख्य क्वांटम संख्या तीन है, तो तीन प्लस एक बराबर चार इसके लिए इसकी वैल्यू हो गई। फोर एस कक्षक के लिए एन चार और एल शून्य, कुल मिला के चार। थ्री डी कक्षक के लिए एन का मान तीन और एल का मान दो बराबर पाँच, यानी थ्री डी कक्षक फोर एस के बाद में भरा जाता है, क्योंकि इसके लिए एन प्लस एल का मान पाँच होता है, जबकि फोर एस के लिए एन प्लस एल का मान चार होता है। तो इसी क्रम में आगे हम इलेक्ट्रॉन भरते जाते हैं और n+l rule की सहायता से हम उनकी ऊर्जा को निर्धारित करते हैं। तो पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में बढ़ते हैं, फिर टू एस में बढ़ते हैं, फिर टू पी और थ्री एस में बढ़ते हैं, उसके बाद में थ्री पी और फोर एस में बढ़ते हैं। अब फोर एस के बाद में फिर इलेक्ट्रॉन जाएंगे थ्री डी में, फिर फोर पी फाइव एस, उसके बाद में फोर डी फोर पी और सिक्स एस, सिक्स एस के बाद में इलेक्ट्रॉन जाएंगे फोर एफ में, फोर एफ के बाद में फाइव डी सिक्स पी और सेवन एस में इलेक्ट्रॉन भरते हैं। तो इस क्रम में हम सभी परमाणुओं का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हैं। नंबर चौथा नियम है अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षकों का स्थायित्व, यानी आधे भरे हुए और पूरे भरे हुए कक्षक अन्य कक्षकों की तुलना में अधिक स्थायी होते हैं। अपूर्ण यानी अन्य जो कक्षक होते हैं उनकी तुलना में अर्धपूरित यानी आधे भरे हुए और पूर्णपूरित यानी पूरे भरे हुए कक्षक अधिक स्थायी होते हैं। अतः इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में इलेक्ट्रॉनों का वितरण इस प्रकार होता है कि यथासंभव उपकोष आधे भरे हुए हो। तो जहाँ तक संभव हो इलेक्ट्रॉनों का वितरण इस प्रकार होता है कि उपकोष आधे भरे हुए या पूरे भरे हुए हो, क्योंकि ये अधिक स्थायी होते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते समय हम आधे भरे हुए और पूरे भरे हुए कक्षकों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। जैसे क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D four और फोर एस टू होना चाहिए, यानी इस प्रकार का इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होना चाहिए। पहले इलेक्ट्रॉन फोर एस में जाते हैं, उसके बाद में थ्री डी में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं। तो इस प्रकार का इसका विन्यास होता है। अब ये अपूर्ण कक्षक है, आधा भरा हुआ भी नहीं है और पूरा भरा हुआ भी नहीं है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि अर्धपूरित और पूर्णपूरित यानी पूरे भरे हुए कक्षक अधिक स्थायी होते हैं और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में वितरण भी इस प्रकार से होता है कि यथासंभव कोष आधे या पूरे भरे हुए हो। तो ये आधा भरा हुआ नहीं है और ये पूरा भरा हुआ है, तो इस प्रकार से वितरण नहीं होगा, बल्कि इनका वितरण इस प्रकार से होता है। यहाँ से फोर एस में से एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में चला जाता है तो इसमें डी फाइव हो जाते हैं और फोर एस में वन, यानी ये भी आधा भरा हुआ और ये भी आधा भरा हुआ, तो ये अधिक स्थायी कक्षक हो जाते हैं। फोर एस में से एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में आ जाता है तो डी में हो जाएंगे पाँच। अब ये भी आधा भरा हुआ और ये भी आधा भरा हुआ, तो ये कक्षक अधिक स्थायी होते हैं। तो यहाँ पे हम थ्री डी फोर नहीं होता बल्कि थ्री डी फाइव और फोर एस वन हो जाता है। तो यह नियम भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते समय ध्यान रखा जाता है और बहुत ही इम्पोर्टेंट भी है। अब यहाँ पे एक टेबल हम देखते हैं।
तो हम इसी प्रकार हम कॉपर की बात करते हैं। परमाणु संख्या उनतीस होती है और बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three D nine four S two होना चाहिए, परंतु ये नहीं होता क्योंकि ये कक्षक आधा भरा हुआ या पूरा भरा हुआ नहीं है, जबकि ये पूरा भरा हुआ तो इसमें से एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में चला जाएगा और थ्री डी में हो जाएंगे पूरे दस, यानी पूरा भरा हुआ, और फोर एस वन ये आधा भरा हुआ, तो ये इसका वास्तविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। इसी प्रकार से मोलिब्डेनम बयालीस, इसमें four D four five S two electronic विन्यास होना चाहिए, परंतु ये नहीं होता है, बल्कि फाइव एस में से एक इलेक्ट्रॉन फोर डी में चला जाता है और four D five five S one दोनों आधे भरे हुए कक्षक अधिक स्थायी हो जाते हैं। इसी प्रकार से चांदी के लिए परमाणु संख्या होती है और ये विन्यास इसका होना चाहिए, परंतु नहीं होता। एक इलेक्ट्रॉन फाइव एस से फोर डी में चला जाता है तो फोर डी में टेन और फाइव एस में वन, यानी आधा भरा हुआ और पूरे भरे हुए कक्षक हो जाते हैं जो अधिक स्थायी होते हैं। तो मुझे पूरा यकीन है कि आज का वीडियो आपको पूरा पसंद आया होगा। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और इसी प्रकार के अन्य वीडियो के लिए हमारा चैनल Star Science आप देखते रहिए। धन्यवाद।